आज मैं आप लोगों को btaunga कि कौन से वो मैंडेटरी documents हैं जो कि आपको चाहिए ही चाहिए रहेंगे जब भी आप इंपोर्ट और export की बात करेंगे। इंपोर्ट और export करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, आज is video में हम वो डिस्कस करें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और मैं पिछले 8 साल से दिल्ली में एक लाइसेंस कस्टम हाउस एजेंट हूँ और पोर्ट में डॉक्यूमेंटेशन और कंप्लाइंस का पार्ट देख रहा हूँ अपनी कंपनी के लिए। और आप देख रहे हैं tredpay, जहाँ पे हम बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड की, import export की। तो is video में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि कौन से वो वन टाइम डॉक्यूमेंट है जो आप लोगों को एक बार लेने होते हैं और उसके बाद लाइफ टाइम की वैलिडिटी होती है उन documents की, आप लोगों को उसके बाद उसमें कुछ नहीं करना होता। उसके बाद आप अपना import export का काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो बिना वेट करते हुए सीधा मैं आप लोगों को वीडियो की तरफ लेके चलता हूँ, बताता हूँ कि वो कौन से documents हैं जो आप लोगों को एक बार लेने होते हैं। एक बार का झंझट है, उसके बाद आप लोगों को बार बार चीज़ें नहीं करनी होती। तो सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट आप लोगों को एक बार लेना होता है वो होता है GST. ऑब्वियसली GST आने के बाद GST एक ऐसा डॉक्यूमेंट हो गया जिसके बिना आप import export नहीं कर सकते हैं। इवन GST के बिना जो अगला पार्ट है वो भी नहीं कर पाएंगे। तो GST वो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है जो आप लोगों को चाहिए जब भी आप बात करते हैं import export की या किसी भी और तरह के business की India में। अगला जो डॉक्यूमेंट है या अगला जो पार्ट है वो है एक तरह से बैंक अकाउंट। एक आप लोगों को करंट बैंक अकाउंट खोलना है जब भी आप import export की बात करते हैं, क्योंकि जब आप import export की बात करते हैं तो फॉरेन रेमिटेंस की बात आ जाती है। रेमिटेंस क्या होता है, जब आप India से पैसा भेजते हैं तो वो आउटवर्ड रेमिटेंस होता है, जब बाहर से India में पैसा आता है तो उसको इनवर्ट रेमिटेंस होता है। जब आप export करते हैं तो इनवर्ट रेमिटेंस यानी बाहर से पैसा आएगा। जब भी आप बाहर कुछ खरीदेंगे तो India से पैसा बाहर जाएगा यानी आउटवर्ड रेमिटेंस होगा। तो ये चीज़ करने के लिए आप लोगों को एक करंट अकाउंट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और करंट अकाउंट के लिए आप लोगों को GST का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज की डेट में क्या हो रहा है कि कई सारे बैंक्स जो हैं वो import export specific current account भी खोल रहे हैं। Import export specific current account में क्या होता है कि आप लोगों को बहुत सारे बेनिफिट्स दिए जाते हैं, जैसे कि EBRC होता है, बैंक रियलाइजेशन होता है, इन सारी चीज़ों के चार्जेस आपसे नहीं ले जाते। जो रेमिटेंसेस होते हैं वो अप टू एक्सटेंट आप लोगों के लिए फ्री होता है। तो जो करंट अकाउंट है वो import import export specific current account खोलिएगा, अपने बैंक में जाकर बोलिए कि मुझे import export के लिए करंट अकाउंट खोलना है, तो वो आप लोगों को ये वाला करंट अकाउंट खोल के देंगे। तो अगला जो डॉक्यूमेंट आता है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी डॉक्यूमेंट है और ये वैसे तो वन टाइम हुआ करता था, बट रिसेंटली एक एक्सेप्शन है इस चीज़ में। रिसेंटली क्या है कि ये जो डॉक्यूमेंट है इसको हर साल अपडेट करने की ज़रूरत है। तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये है IC कोड यानी यानी import export कोड। जब भी आप India में import export करने जाएंगे तो सबसे पहले सबसे जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, वैसे तो सारे ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, बट कस्टम्स के पर्सपेक्टिव से, इंटरनेशनल ट्रेड DGFT के पर्सपेक्टिव से देखें तो IC कोड एक डॉक्यूमेंट है जो कि इंटरनेशनल ट्रेड में पार्ट लेने के लिए आपको लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये IC कोड जो है ये भी बहुत इजीली बन जाता है। आप अपने घर पे बैठ के, जब आपके पास बैंक अकाउंट आ जाएगा और GST आ जाएगा तो आप अपने घर पे बैठ के DGFT वेबसाइट यानी directorate general of foreign trade में जाके आप खुद ही अप्लाई कर सकते हैं। अराउंड ढाई सौ रुपये की इनकी सरकारी फ़ीस होती है I guess, वो भी आप ऑनलाइन अपने बैंक बैंक अकाउंट से या कार्ड से या गूगल पे पेटीएम से अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप नहीं चाहते हैं झंझट में पड़ना तो आप किसी भी आ, क्या कहते हैं CA या अकाउंटेंट को पूछेंगे या हायर करेंगे तो वो हज़ार पंद्रह सौ रुपये लेके आपको ये डॉक्यूमेंट निकाल के दे देगा रियल टाइम में, यानी सेम डे ये डॉक्यूमेंट निकल के आपके पास आ जाता है। और इसकी जो वैलिडिटी है, पहले तो पूरे लाइफ टाइम रहा करती थी, बट रिसेंट टाइम्स में क्या हुआ है कि कई लोगों ने बहुत सारे पुराने पुराने ऐसे आईसीज को लेके स्मगलिंग का काम किया है, जिसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बना रखा है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा कि रिसेंटली कितना बड़ा एक स्मगलिंग हुआ था कोकेन का India में, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो उसके बाद DGFT ने क्या किया कि ये जो डॉक्यूमेंट है इसको कर दिया कि आपको हर साल एक सर्टेन पीरियड के टाइम, मतलब 3 महीने का टाइम दिया जाएगा आपको हर साल, हर फाइनेंशियल ईयर में। उन 3 महीनों में जाके आप लोगों को ये डॉक्यूमेंट अपडेट करना है, यानी DGFT के साइड में जाएंगे और आपका जो IC कोड है इसको अपडेट करना है। अपडेट करने का मतलब मेरा क्या है कि इसमें कोई भी अपडेशन है, अगर आप फ़ोन नंबर चेंज हुआ है, एड्रेस चेंज हुआ है, पार्टनर्स चेंज हुआ है, पार्टनर्स ऐड हुए हैं, डिडक्ट हुए हैं, तो ये चीज़ आपको अपडेट करनी है। अगर नहीं भी कुछ हुआ है, एज इट इज़ है पुराने, कुछ भी इसमें अपडेशन नहीं है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, तब भी आपको जाके एक बार DGFT की साइट में लॉगिन करके और उनको बताना है कि इसमें कोई अपडेशन नहीं है। वो जो अपडेशन है वो आप डिजिटल सिग्नेचर के थ्रू भी कर सकते हैं या किसी भी डायरेक्टर, अगर डायरेक्ट प्राइवेट लिमिटेड फर्म है तो डायरेक्टर, पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनर, प्रोपराइटर फर्म है तो प्रोपराइटर के आधार कार्ड से भी OTP के थ्रू आप उसको अपडेट कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को देखना है इसकी कंप्लीट डिटेल तो आप इस video में जाके उसको देख सकते हैं कि IC कोड को किस तरीके से अपडेट किया जाता है। इसके अलावा एक छोटा सा डॉक्यूमेंट और होता है RCMC, यानी रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट। रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट क्या होता है, बहुत सारे के RCMCs होते हैं जो कि मैंने पुराने बहुत सारे वीडियोज़ में बताया। जब भी आप RCMC बहुत अलग अलग तरह के होते हैं। अगर आप क्या कहते हैं स्पाइस export करते हैं तो स्पाइस बोर्ड ऑफ India है। अगर आप फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड कोई आइटम export करते हैं तो फार्मास्यूटिकल बोर्ड ऑफ India है। अगर आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट export करते हैं तो अपेडा है। हैंडीक्राफ्ट के लिए हैंडीक्राफ्ट का भी एक अलग से RCMC है। तो RCMC जो है ये मैंडेटरी नहीं है, कुछ प्रोडक्ट्स के लिए ये मैंडेटरी है। बट अगर जनरल स्पेस, अगर मुझे लगता है कि जब, जब भी आप export का काम शुरू करेंगे तो जनरली लोग वक्त जो जेनरिक आइटम होते हैं जैसे कि हैंडीक्राफ्ट हो गया, मशीनरी आइटम हो गया, इंजीनियरिंग गुड्स हो गया, कोई रेडीमेड आइटम हो गया, उसको export करते हैं तो उसके लिए RCMC mandatory नहीं है। आपको सिर्फ एक बैंक अकाउंट चाहिए, एक GST चाहिए, एक IC कोड चाहिए। इन तीन डॉक्यूमेंट से ही आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं, export शुरू कर सकते हैं। मैंने खुद पर्सनली इन डॉक्यूमेंट से कई लोगों के export शुरू किए हैं। कई सारे ऐसे कस्टमर्स हैं जिन्होंने मेरे वीडियोस देख के मेरे थ्रू export किया है और सिर्फ इन तीन डॉक्यूमेंट्स के थ्रू ही उनका export हुआ था और अभी भी हो रहा है। इसमें सब कई सारे तो मुरादाबाद के हैंडीक्राफ्ट हैं, जो बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट manufacturers हैं जो मुरादाबाद के, उन, उन्होंने भी अपना export जो है शुरू किया है इन तीन डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पे ही। कोई एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट नहीं, कुछ नहीं। इसके अलावा दो चार जो रिपीटेड रिपीटेड documents यानी हर शिपमेंट के साथ आते हैं, वो आपको पता ही है कि कमर्शियल इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट तो चाहिए ही चाहिए ऑब्वियसली उस किसी भी आइटम को export करने के लिए। उसके अलावा कभी कभी वुड डिक्लेरेशन, फाइटोसैनिटरी और आपका जो फ्यूमिगेशन सर्टिफिकेट है, ये country to country, region to region और प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट वेरी करता है। तो ये इन चीज़ों की इन चीज़ों के बारे में आप लोगों को सोचने की तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। जब भी आप export की बात करते हैं, India में export को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया जाता है।
export अगर आप करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ GST, आपका बैंक अकाउंट, आपका IEC कोड, ये तीन डॉक्यूमेंट्स चाहिए और आप अपना export बिना किसी हैसल के, बिना किसी परेशानी के शुरू कर सकते हैं। चाहे आप Merchant Exporter हो, चाहे आप manufacturer हो, कोई भी हो, दोनों के लिए डॉक्यूमेंट सेम है। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को क्या परेशानी आती है export के मामले में, क्या डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड आपको परेशानी आती है आई है, या किस टॉपिक पे आप आगे वीडियो देखना चाहते हैं वो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा उस टॉपिक पे आगे वीडियो बनाने की। तो हाँ, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।